भाइयों और बहनों, क्या आपको पता है आज के ज़माने में ससुराल के भी दो मतलब हो गए हैं। यानी लड़की के लिए ससुराल शब्द कुछ और है और लड़के के लिए ससुराल शब्द कुछ और है। आजकल समाज में जो प्रचलित हो रहा है उससे कुछ अलग ही तरह के दोनों के मतलब निकलते हैं। देखिए, जो शादीशुदा हैं उनको भी इस बात का पता है, हर माता पिता को पता है, हर बहन बेटी को पता है, मगर उसके बावजूद भी इन दोनों में इतना अंतर क्यों है, मेरी समझ में नहीं आ रहा है। लड़का जब ससुराल जाता है, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है जो ही लड़का ससुराल पहुंचेगा उससे पहले पूरे घर की सफाई की जाएगी, ससुराल के घर की अच्छी तरह से धोया पोंछा जाएगा, घर की हर चीज़ को सलीके से सजाया जाएगा और हर कमरे को इस तरह सजाया जाएगा जैसे नया घर बनाया हो। और ज्यों ही जमाई राजा या दूल्हे राजा या यूं कह सकते हैं लड़का ससुराल पहुंचता है, हर तरफ खुशियां ही खुशियां होती हैं, गीत गाए जाते हैं, नई से नई पोशाकें पहनी जाती हैं, घर का हर सदस्य सज धज के रहता है और नई से नई मिठाइयाँ ला कर के नाश्ते के रूप में लड़के को परोसी जाती हैं। मित्रों, इसके साथ ही जब खाना बनता है यानी भोजन का वक्त होता है, उस समय जमाई राजा के ठाठ देखिए आप, घर में वो सारी लजीज खा, लजीज खाना बनेगा जो उपलब्ध हो सकता है। अच्छी से अच्छी मिठाइयाँ परोसी जाएंगी, अच्छी से अच्छी सब्जियाँ बनाई जाएंगी और सलीके से खाना खिलाया जाएगा। बड़ी सारी चौकी लगाई जाएगी, आसपास में साले वगैरह सब बैठेंगे और ससुर जी भी कहेंगे अरे भाई ये लाओ वो लाओ, अरे देखना भाई पानी ठंडा है या गर्म है, यानी एक एक बात को गहराई से ध्यान दिया जाएगा। खाने में नमक पूरा है उसके बावजूद भी अलग से पूछा जाएगा नमक लाऊं क्या।
मिठाई तरह तरह की परोसी जाती हैं और मुंह में निवाला भी दिया जाता है, जिसको गासिया देना कहते हैं। और जब जमाई राजा विदा होते हैं तब के तो नखरे ही कुछ और हैं। तिलक लगाया जाता है माथे पर, जवारी के रूप में बहुत सारे पैसे दिए जाते हैं। ज़्यादा पैसे देते शर्म आती है तो लिफाफे का सहारा लिया जाता है। और हर तरह से कोशिश रहती है कि जमाई राजा को यानी लड़के को विदा करते समय हर प्रकार का वो आदर दिया जाए जो एक राजा महाराजा को मिलता है। अब दूसरी तरफ देखिए, जब लड़की Sasural जाती है तब क्या होता है। ये मैं पहली बार Sasural की बात नहीं कर रहा हूँ, हर बार की बात कर रहा हूँ। जमाई राजा जब भी Sasural जाते हैं ये सारे नखरे होते हैं। और लड़की जब Sasural जाती है तब क्या होता है, पहले दिन से ही तैयारियां हो जाती हैं। घर के सारे मैले कपड़े एक तरफ रख दिए जाते हैं, कल तो बहू आ जाएगी। सारे दिन कपड़े कूटने में ही दिन बीत जाता है। और जो ही घर पहुंचती है, रसोई इंतज़ार करती होती है, खाना तो अब बहू आ गई, बहू ही बनाएगी। सास जो थोड़ा बहुत काम करती थी वो भी अब नहीं करेगी, कुर्सी डाल के बैठ जाती है, अब तो बहू आ गई, बहू काम करेगी। यानी ऐसा लगता है जैसे घर में कोई नई नौकरानी आ गई हो। देवर जो पिछले एक महीने के कपड़े बिना धुले पड़े थे वो सारे एक साथ निकाल के रख देता है, अब तो भाभी जी आ गए हैं कपड़े धोने के लिए। जैसे ऐसा लगता हो कि भाभी जी का काम ही कपड़े धोना हो गया हो। बर्तन मांजने वाली भी कभी कभार नहीं आती है तो बर्तन भी भाभी जी ही मांजेंगे। और घर में सब लोगों के खाना खाने के बाद में बचा कुचा खाना बहू को खाना पड़ता है। कोई भी मेंबर ये नहीं कहता है कि बहू बाद में क्यों खाना खाएगी, हमारे साथ खाएगी। ये स्थिति होती है। और सारे घर वाले जब सो जाते हैं उसके बाद में ही वो किचन का काम निपटा के पापा जी के लिए दूध का गिलास, बेटे के लिए यानी पापा जी के बेटे के लिए दूध का गिलास, सास के पैर दबाने और न जाने कितने काम हैं। घर के लोग वगैरह भी वही संभाल के सोएगी कि बाहर के गेट के लॉक लगा है कि नहीं, बाहर कोई सामान पड़ा है दालान में वो भी उठा के वह ही रखेगी। यानी हर आदमी ये समझता है कि अब तो काम करने के लिए बहू ही आ गई और बहू को ही करना है।
क्या ये वास्तविकता नहीं है? और यदि है तो फिर ये Sasural के दोगले मतलब क्या हैं? लड़का जब Sasural जाता है तो पहले मैंने जो तीन मिनट का वीडियो बनाया था उसमें मैंने जो जो बोला है क्या वो सही नहीं है? और यदि है तो आप और हम कौन सी दुनिया में रह रहे हैं, क्या कर रहे हैं आप और हम? इस बात पे थोड़ा चिंतन कीजिएगा और याद रखिए, आपकी बेटी भी किसी की बहू है और आपकी बहू भी किसी की बेटी है। आपका बेटा भी किसी का जमाई है और आपका जमाई भी किसी का बेटा है। फिर इतना अंतर क्यों? क्या इस मामले में थोड़ा सा विचार करेंगे? और मैं चाहूँगा यदि आप विचार करें तो विचार से भी कुछ नहीं होगा, इसमें क्रियान्वति लाने की कोशिश कीजिएगा। और वीडियो पसंद आता है सारे दोस्तों को शेयर कीजिएगा। चैनल, मेरी चैनल do Sathi TV को सब्सक्राइब कर लिया होगा आपने, यदि नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, ताकि आने वाले इसी प्रकार के अच्छे से अच्छे वीडियो जो समाज में आज के टाइम में जिन बातों को अपन भूल रहे हैं आपको याद दिलाने के लिए काफ़ी होंगे। लाइक, शेयर और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।